Bharat बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का पहला टेस्ट मुकाबला Nagpur में खेला जा रहा है, जिसके तीसरे दिन टीम इंडिया ने पहली पारी में चार सौ रन बनाते हुए ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों की कमर तोड़ दी। आपको बता दें, इस मुकाबले में टीम इंडिया के लिए रोहित शर्मा ने जहां एक सौ बीस तो वहीं रविंद्र जडेजा ने सत्तर और axar patel ने चौरासी रनों की धमाकेदार पारी खेली। भारतीय टीम जहां दो सौ चालीस रनों पर सात विकेट गंवा चुकी थी, तो वहीं रविंद्र जडेजा और axar patel की शानदार पारी के चलते टीम ने पहली पारी में चार सौ रनों का आंकड़ा पार किया। आपको बता दें कि इसी के साथ भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के ऊपर कुल दो सौ तेईस रनों की बढ़त हासिल की और अब टीम इंडिया चाहे तो इस टेस्ट मुकाबले को चौथे दिन पर ही समाप्त कर सकती है और वो भी पारी और रनों के साथ इस मैच को जीत सकती है। लेकिन भारतीय टीम ने इस मुकाबले में चार सौ रन बनाने के साथ ही ऑस्ट्रेलिया का दोगलापन भी सामने रख दिया है। आपको बता दें कि इस मुकाबले से पहले तक ऑस्ट्रेलिया की टीम पिच को लेकर रोती हुई नजर आई थी। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया, ऑस्ट्रेलियाई दिग्गज खिलाड़ी, यहां तक कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दिग्गज कप्तान स्टीव स्मिथ भी पिच और लेफ्ट हैंड बैटिंग के ऊपर कई तरह की टिप्पणियां कर चुके थे। ऑस्ट्रेलिया मीडिया तो ये कह रहा था कि भारतीय टीम ने पिच के साथ छेड़खानी की है। भारतीय टीम, भारतीय मैनेजमेंट पिच को लगातार बदलाव कर रही हैं। इसी बदलाव के चलते ऑस्ट्रेलिया को दिक्कत हो सकती है। लेकिन यहां तो ऑस्ट्रेलिया के डेब्यूटांट टॉड मर्फी ही इस पिच पर धमाल मचाते नजर आए हैं। टॉड मर्फी ने सैंतालीस ओवर में बारह मेडन डालते हुए एक सौ चौबीस रन खर्चे, लेकिन सात भारतीय बल्लेबाजों का शिकार किया। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से नाथन लियोन और टॉड मर्फी ने मिलकर आठ विकेट निकाले। वहीं ऑस्ट्रेलियाई पूर्व कप्तान स्टीव स्मिथ ये कहते नजर आए थे कि भारतीय टीम ने ये पिच जानबूझकर लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के लिए मुश्किल बनाई है। ऑस्ट्रेलिया के तो लेफ्ट हैंड के बल्लेबाज काफी ज्यादा परेशानी में दिखाई दिए, लेकिन भारत की तरफ से तो दो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज रविंद्र जडेजा और axar patel ने दूसरा और तीसरा सबसे बेहतर स्कोर लगा दिया। रविंद्र जडेजा और axar patel ने ही रोहित शर्मा के आउट हो जाने के बाद टीम इंडिया की नैया पार लगाई। तो यहां से साफ दिखाई देता है कि बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज से पहले ऑस्ट्रेलियाई मीडिया, ऑस्ट्रेलियाई दिग्गज खिलाड़ी सिर्फ रोते हुए नजर आए हैं और लगातार एक्सक्यूज देते नजर आए हैं। लेकिन जब मुकाबले की बारी आई तो ना खिलाड़ी ना उनका खेल, किसी से भी ऑस्ट्रेलिया जवाब नहीं दे पाया, जिसके चलते अब टेस्ट मुकाबले के बाद भी ऑस्ट्रेलिया रोता हुआ नजर आने वाला है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।